दोस्तो अगर आप भी 2023 के दौरान एक features overloaded और ज्यादा space वाली कार की planning कर रहे हैं तो ये वेडियो आपके लिए काफी best हो सकता है because Tata Motors आपके लिए लेकर आ रही है अपनी Tata Harrier का facelift model जो की देखने में काफी सांदार और features overloaded होगी और जो भी features अभी तक Tata Harrier में missing थे अब वो facelift upcoming Harrier में आपको नजर आने वाले है इस car को fortuner का छोटा भाई भी माना जाता है और हमेशा की तरह छोटा भाई बड़े भाई से आगे होता है यानि बड़े मिया तो बड़े मिया छोटे मिया सुआनला अगर वहीं मोटे मोटे features के बारे में आपको बताऊं तो front look को पहले से काफी muscular design दिया जाएगा जो car में चार चान लगाने का काम कर रही है तो अगर आप भी एक next level features overloaded car की planning में है और आपको एक दबंग look के साथ large pyramid संडूफ चाहिए तो आप थोड़ा सा इंतिजार कर सकते ह तो इस वीडियो में आपको पूरा facelift harrier का पूरी जानकारी detail मिलेगी उससे पहले welcome to our channel smart car review दोस्तो कैसे हो आप लोग आप लोग को मेरा नमस्कार सलाम जहां आज के हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं टाटा मोटर्स के तरफ से आने वाली एक entry level project and facelift car टाटा हैरियर upcoming के बारे में दोस्तों ये टाटा मोटर्स का facelift model होगा जिसमें आपको कुछी cosmetic updates देखने को मिलेंगे और इस car में आपको west model से ही आपको petrol engine की option देखने को मिल जाएगा और facelift model होने के बज़े से इसके dimensions में आपको कोई भी updates नजर नहीं आएंगे बाकी car को पूरा next level का सामिल रहने वाले हैं और ये expected बताये जा रहे हैं तो सारी features के बारे में बात करेंगे क्या updates होने वाले हैं और अगर petrol engine दिया जाता है तो वो कितने लिटर का रहने वाला है तो उसी के बारे में आज के हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं तो वीडियो में लास्ट तक ब जरूर करना तो दोस्तो फेसलिप्ट हैरियर को खूब सारे कमफर्ट फीचर्स के साथ लॉंच किया जाएगा सबसे बड़ी खास बात यह है कि आपको पहले से थोड़ी कम देखने को मिलेगी दोस्तो सबसे पहले हम बात करें इसके लुक्स और डिजैन की तो फेसलिप्ट है पर देखने को मिलेगा जिसमें आपको LED headlamps, LED DRLs और back profile पे feature stick LED tell lights देखने को मिलेगी जो facelift Harrier को पहले से कई ज़्यादा सांदाल लुक देगी। से size में बड़ी और चलाने में smooth होगी और ये पूरा display interior looks को काफी ज़्यादा सांदाल बनाती है। साथ ही पूरे interior black theme based होगा जिसमें आपको नए software dashboard की साथ एक steering wheel भी दिया जाएगा जिसके top model में आपको steering के साथ ही पूरा media control के features दिये रहेंगे। साथ ही push touch button, semi digital instrument cluster, electric parking brake, auto holder connected car technology, rear seat with power socket, USB charging, AC band की option और जो Indian customer favorite features, large pair of mix sunroof की option पहले से ही सामिल है। जैसा कि आप लोगों को पता ही होगा। साथ ही wireless mobile phone charging, height stable driver seat, driving mode selector, JBL premium sound system, 5% sitting arrangement और जो सब से 22 features इस car में सामिल रहने वाले हैं वो है cold storage glove box जिसमें आप अपने drinks वेगारा को store करके रख सकते हैं। साथ ही large road pocket, bottom land का folder जैसे 22 features इस USB car में देखने को मिल जाएगा। तो upcoming facelift carrier में आपको एक high quality car की feeling देगी और आपकी personality में चार चान लगाने का काम करेगी। और इस car में आपको keyless entry जैसे battery features भी सामिल होंगे। जिससे car के वीडियो में आपकी car आपके नजरों से दूर नहीं रहने वाली। दोस्तों यह बात आती है इस USB car के सब से important part यानि की engine और power की। तो upcoming facelift carrier में आपको diesel engine के साथ 7 petrol engine भी offer किया जाएगा। तो सबसे पहले petrol engine में आपको मिलने वाला है 1.5 liter का turbo petrol engine जो की 180 bhp के करी पावर generate करता है। और ये engine आपको 6 speed manual के साथ साथ dual clutch automatic gearbox की option में नजर आएगी। और बताया जा रहा है कि इस car में आपको all wheel drive की option भी offer किया जा सकेगा। तो Tata Motors अपने तरब से भरपूर features facelift carrier में देने की कोशिस में हैं। बाकि के आप से इस car में और क्या feature चाहिए ये हमें comment box नाए 2.0 liter का diesel engine देखने को मिलेगा। और ये engine पहले वाला ही engine होगा जो आपको same power generate करता है और same neutrometer का torque generate करता है। ठीक उसी तरह 6-speed manual के साथ-साथ automatic gearbox की option में ये engine आपको नज़र आएगी। दोस्तों या बास car की life engine features यानी की safety features की। तो upcoming Tata Harrier face lift में आपको safety के बहुत सारे बेहतरीन features देखने को मिलेगी। और ये Tata की car है तो इसको safety में कोई बुरा भी नहीं कह सकता। सबसे पहले मिलेगी। साथी all-evex 360-degree view reverse parking camera, advanced driving assist system और इसमें आपको एडास जैसे बेहतरीन features भी offer किया जाएगा। साथी seat well reminder with practitioner, anti-thap alarm system, hill hold और भी कई advanced features इस SUV car में safety features में नज़र आएंगे। दोस्तो फाइनली अब बात आती है इस SUV car की launch और प्राइज की तो इस car को आने वाले कुछी महिनों में इंडियन मार्केट में launch किया जा सकेगा। और इस car की प्राइज इंडियन मार्केट के अंदर 14.90 lakh से सुरू होकर 22 lakh तक को इंडियन मार्केट में जाएगी। और इस SUV car का सीधा सीधा मुकाबला इंडियन मार्केट के अंदर मेंदरा की XCB 705 सीटर और M की हेक्टर जैसे बैतिरीन काडों को कड़े टकर देगी। लेकिन car के अंदर आपको पूरा एक हाई क्वालेटी car की feeling आने वाली है। क्योंकि ये car देखने में जितनी दबंग लुक देती है उससे कई ज़्यादा इस car को driving करने में फिल है। और ये car driving experience में भी काफी top level की car है। और space के मामने में भी ये काफी अच्छे rank लेती है। और देखने में भी ये car काफी beautiful लगती है। तो वहीं अगर आप एक best powerful car की planning कर रहे हैं तो आप अभी के यानी Tata Harrier के current model के साथ जा सकते हैं। और अगर आप इस SUV car का facelift model buy करना चाते हैं तो आपको थोड़ा सा इंतिजार करना पड़ सकता है। तो दोस्तो आपको ये car कैसी लगी हमें comment box में जरूर बताना। दोस्तो अगर आप इस festival season में किसी car की planning कर रहे हैं तो हमें comment box में ये भी जरूर बताना। आप कौन सी brand की car को planning कर रहे हैं। तो आपको ये car कैसी लगी हमें comment box में जरूर बताना। इसी के साथ अगर आप हमारे चैनल smart car review पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके bell icon को भी दवा लेना। ताकि आपको ऐसी upcoming car की वीडियो और ऐसी interesting वीडियो आपको मिलती रहे और आपको next कौन सी car की review चीए हमें comment box में ये भी जरूर बताना। जोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो अपनी तरब से एक लाइक ज़रूर करना। अपना कीमती समय देने के लिए ठेंकी सो माज धन्यवाद। मिलते हैं आपसे next वीडियो में तब तक के लिए आप अपना ख्या लखना।